desh tv की Surkhiya में देखते हैं आज की देश विदेश की चर्चित खबरें। चार नवंबर की सुर्खियों में पहले स्थान में है सबरीमाला मंदिर में महिलाओं के प्रवेश पर कानून संभव नहीं। केरल के मुख्यमंत्री पी विजयन ने सोमवार को कहा कि सबरीमाला के अय्यप्पा मंदिर में सभी उम्र की महिलाओं को प्रवेश की अनुमति संबंधी उच्चतम न्यायालय के फैसले को पलटने के लिए कोई कानून लाना राज्य सरकार के लिए संभव नहीं है। विजयन ने विधानसभा में विपक्षी यूडीएफ के एक प्रश्न के उत्तर में कहा कि शीर्ष अदालत का 28 सितंबर 2018 का फैसला जलीकट्टू या बैलगाड़ी दौड़ से संबंधित फैसले जैसा नहीं है। उन्होंने कहा कि सबरीमाला मंदिर में महिलाओं के प्रवेश से संबंधित उच्चतम न्यायालय का फैसला मौलिक अधिकारों से जुड़ा फैसला है। राज्य सरकार शीर्ष अदालत का फैसला लागू करने के लिए बाध्य है। आज के सुर्खियों में दूसरे स्थान पर है राहुल गांधी का मोदी सरकार पर तंज। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने क्षेत्रीय समग्र आर्थिक समझौते को लेकर सोमवार को मोदी सरकार पर निशाना साधा है। राहुल गांधी ने कहा कि मेक इन इंडिया अब बाय फ्रॉम चाइना हो गया है। राहुल गांधी ने आरईसीपी से जुड़ी एक खबर का हवाला देते हुए यह दावा किया है कि भारत में सस्ते सामान की बाढ़ आ जाएगी, जिससे लाखों लोगों की नौकरियाँ चली जाएगी और अर्थव्यवस्था को गहरा नुकसान पहुंचेगा। राहुल की माने तो हर साल हम प्रति भारतीय के लिए छः हजार रुपये की वस्तुओं का आयात करते हैं। 2014 के बाद से आयात में 100 फीसदी का इजाफा भी हुआ है। आज के सुर्खियों में तीसरे स्थान पर है केंद्रीय मंत्री दानवे का बड़ा बयान। महाराष्ट्र में सरकार बनाने को लेकर बीजेपी और शिवसेना के बीच खींचतान के साथ कई फॉर्मूले पर बातचीत चल रही है। एनसीपी और कांग्रेस के साथ शिवसेना की सरकार बनाने की कोशिशों के बीच महाराष्ट्र के सीएम देवेंद्र फडणवीस ने बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और गृहमंत्री अमित शाह से दिल्ली में मुलाकात की। दोनों नेताओं ने महाराष्ट्र में सरकार बनाने को लेकर कई फॉर्मूले पर बात की है। बताया जा रहा है कि आज ही सरकार बनाने का फॉर्मूला तय कर लिया जाएगा। महाराष्ट्र बीजेपी के पूर्व अध्यक्ष और केंद्रीय मंत्री राव साहब दानवे ने कहा कि महाराष्ट्र में बीजेपी शिवसेना ही सरकार बनाएगी। आज के सुर्खियों में चौथे स्थान पर है अयोध्या मामले में कोर्ट की सख्ती। अयोध्या मामले को लेकर सांप्रदायिक सौहार्द न बिगड़े, इसको लेकर अब प्रशासन ने कमर कस ली है। अब अयोध्या के मजिस्ट्रेट अनुज कुमार झा ने विवादित भूमि से जुड़े किसी भी तरह के भड़काऊ सोशल मीडिया मैसेज या विवादित पोस्टरों पर रोक लगा दी है। यह नियम 28 दिसंबर तक लागू रहेगा। आदेश के मुताबिक भूमि विवाद से जुड़े ऐसे कोई भी संदेश नहीं भेजे जा सकते जिनसे सांप्रदायिक सौहार्द बिगड़ सकता है। आदेश में कहा गया है, यदि कोई नियम का उल्लंघन करते हुए पकड़ा गया तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। आज के सुर्खियों में पाँचवें स्थान पर है जम्मू में दरबार सजते ही बदला इतिहास।
जम्मू कश्मीर के केंद्र शासित बनने के बाद राजधानी जम्मू में सरकार का पहला दरबार सज गया है। सुबह उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू सचिवालय पहुंचे, जहां उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। इस दौरान खास बात यह रही कि दरबार खुलने के बाद पहली बार नागरिक सचिवालय की इमारत पर दो झंडों की जगह शान से तिरंगा फहराता नजर आया। दरअसल जम्मू कश्मीर की पुरानी परंपरा और नियमों के मुताबिक सचिवालय पर तिरंगे के साथ राज्य का झंडा भी फहराया जाता था, लेकिन केंद्र शासित प्रदेश बनने के बाद सोमवार को इतिहास बदल गया। आज की सुर्खियों में छठवें स्थान पर है श्रीनगर में सुरक्षा बलों पर ग्रेनेड से हमला। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में आतंकियों ने एक बार फिर सुरक्षा बलों को निशाना बनाकर हमला किया है। श्रीनगर के हरि सिंह स्ट्रीट पर आतंकियों ने ग्रेनेड फेंका, जिसमें 15 लोग गंभीर रूप से जख्मी हो गए। आतंकियों ने बीते 15 दिनों में दूसरी बार ग्रेनेड अटैक किया है। सुरक्षा बलों पर यह हमला जम्मू कश्मीर के दो हिस्सों में विभाजित किए जाने का फैसला लागू किए जाने के चार दिन बाद किया गया है। बहरहाल घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां कुछ की हालत गंभीर बताई जा रही है। आज की सुर्खियों में सातवें स्थान पर है दिल्ली में सम विषम योजना हुई शुरू। दिल्ली में प्रदूषण पर लगाम लगाने के प्रयास के तहत सोमवार सुबह आठ बजे से वाहनों की सम विषम योजना शुरू हो गई है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने लोगों से अनुरोध किया है कि वे अपने परिवार और बच्चों के लिए इसका पालन करें। इस योजना के तहत जिन श्रेणियों के वाहनों को छूट प्राप्त है, उन्हें छोड़कर आज सिर्फ वही चार पहिया गाड़ियां सड़कों पर चली, जिनकी पंजीकरण संख्या का आखिरी अंक सम है। ऐसे में दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के पास ऑड नंबर की कार है। आज इवन डेट है, इसलिए डिप्टी सीएम साइकिल पर सवार होकर अपने घर से दफ्तर पहुंचे। आज की सुर्खियों में आठवें स्थान पर है शासन को सौंपी गई डीकेएस घोटाले की जांच रिपोर्ट। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में स्थित डीकेएस सुपर स्पेशलिटी अस्पताल में हुए करोड़ों के घोटाले मामले में बड़ी कार्रवाई की संभावना जताई जा रही है। बहुचर्चित डीकेएस घोटाले की जांच रिपोर्ट राज्य शासन के हवाले कर दी गई है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक जांच रिपोर्ट में बड़ी अनियमितताओं का खुलासा किया गया है। साथ ही कहा जा रहा है कि दोषियों पर सख्त कार्रवाई की अनुशंसा भी उच्च स्तरीय जांच टीम ने सरकार से की है। तकरीबन एक महीने की जांच टीम ने सरकार को अपनी रिपोर्ट सौंपी है। टीम ने अस्पताल प्रबंधन के कार्यकारिणी समिति और साधारण सभा में बैठक विवरण की बारीकी से जांच की है। तकरीबन 250 करोड़ की वित्तीय अनियमितता का ये पूरा मामला है। आज की सुर्खियों में नौवें स्थान में है अहमद शाह अब्दाली के खतरनाक लुक में दिखे संजय दत्त। निर्देशक आशुतोष गोवारिकर लंबे समय के बाद फिल्म पानीपत से वापसी कर रहे हैं। सोमवार को इस फिल्म के किरदारों का फर्स्ट लुक जारी किया गया। इसमें संजय दत्त और कृति सेनन ने फिल्म में अपने अपने किरदार का लुक शेयर किया, जिसमें दोनों ही काफ़ी दमदार नजर आ रहे हैं। पानीपत में जहां संजय दत्त अहमद शाह अब्दाली के किरदार में नजर आएंगे, तो वहीं कृति सेनन इस फिल्म में पार्वती बाई बनी हुई नजर आएंगी। इन दोनों अहम किरदारों के सामने आने के बाद उम्मीद है कि फिल्म के हीरो अर्जुन कपूर का भी लुक कुछ ही समय में देखने को मिलेगा।
आज के सुर्खियों में दसवें स्थान पर है भारतीय महिला Cricket टीम ने हासिल की धमाकेदार जीत। पूनम राउत के अर्धशतक के बाद स्पिनरों की फिरकी के जादू से भारत ने आईसीसी महिला चैंपियनशिप के दूसरे एकदिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच में रविवार को वेस्टइंडीज के खिलाफ तिरपन रन से जीत दर्ज की है। भारत के एक रन के लक्ष्य का पीछा करते हुए वेस्टइंडीज की टीम सैंतालीस दशमलव दो ओवर में 138 रन पर ढेर हो गई, जिससे मेहमान टीम ने तीन मैचों की सीरीज एक एक से बराबर कर दी। बाएं हाथ की spinner Rajeshwari Gayakwad, leg spinner Poonam Yadav और ऑफ स्पिनर दीप्ति शर्मा ने दो दो विकेट चटकाकर मेजबान टीम की पारी को समेटने में अहम भूमिका निभाई।
ज्यादा से ज्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। Desh TV, we report, you decide.